हाई फ्रेंड्स महितर डॉक्टर बिनोस सर्मा फ्रॉम सेयभ कोई पीता होगा कोई कफी पीता होगा मैं कहता हूँ आप ये सारी चीज़ें पीजी आपकी देकिन मेरे कहने से एक काम जरूर कीजिए आप सुबह ही सुबह उठकर खाली पेट यहां मैं आज यह कैसी ड्रिंक बताऊंगा आप इस ड्रिंक को केवल पंद्रे दिन पी लिए आप देखेंगे कि आपको पंद्रे बीमारियों से छुटकारा मिल जाएगा और खासकर जो माता हैं बेहने उनकी कुछ ऐसी बीमारिया हैं वो भी मैं इस वीडियो में डिसकस करूँगा वो भी इन सब बीमारिय से बनाइजानी है और जारे तरह लोगों के सबखे करूमे किचेंड में मिल जाती है इस अजमाइन में फायवर्स बहुत ज़ादा होते हैं एन्टी ऑक्सिडेंट होते हैं कैलसियम होता है अारन होता है फॉसप recommend होते हैं ​​ इसके अलावा इस में प्रोटिन बहूत होते हैं क तो वो देखे ढाते बीजमार यह हैं जब से पहले तो यह digestion अगर किसी का digestion कम जो रहाए जिनले के ठाशना कंड हो रहा तो इसे लोगों को तो तो इसे लोगों गर्ताइए जो में के धेस्टर और गार रशना की को भी एक्टिबिटी को इनक्रीस करता है जिससे हमारा digestion atau digestive कर आ इसके अलावा जिन लोगों को acidity की problem रेती यानि अक्सर देखा होगा कि चाहे वो खाना खाने तब भी और ना खाए तब भी उनको acidity या खीने में चलन की problem रेती है तो anti hyper acidity activity के कारण ये acidity की problem को ठीक करता है इसके अलावा जो लोग ओविसिटी वाली लोग है यानि जो लोग जिन लोगों को मुटापा ज्यादा है ऐसे लोगों में ये मुटापा कम करने के काम करता है क्योंकि ये हमारी body मेटा वोलिम को increase कर देता है मेटा वोलिम इंक्री होने के करण ये effect को कम करता है और obesity कम होती चली जाती है इसके अलावा जिन लोगों को esthema की मरीज है यानि जिन की सांस पूलती है तो ऐसे लोगों में सांस के patients में बहुत अच्छा काम करता है इसके अलावा आशकर बहुत लोग परेसान हैं जिर की कब्स की बीमारी है यानि जिन को गड़्य यानि सुभी सुभी सौच खुलकर वो नहीं जा पते हैं, बहुत-बहुत देर तक बो लेटी में बैठे रहते हैं, तो ऐसे लोगों को अजमाइन का पानी पिलाने से, कॉंस्टिक्वेशन में बहुत अच्छा आराम मिलता है, इसके अलावा, कई लोगों में cold and flu, आजकर सर् होना, तो इस तरह की दीमारियों में बहुत अच्छा काम करता है, इसके अलावा, इसकिन डिजीज, आजकर इसकिन की डिजीज, बहुत पॉपिलर डिजीज होती जारी है, जाएकर लोगों इसकिन डिजीज से परियसान है, तो इस अजमाइन के अंदर antiseptic property होती है, antibacterial property हो इन सब properties होने के कारण इसकिन की जितनी भी problem है, चाइबो allergy की problem है, eating की problem है, बहुत अच्छा काम परती है, इसके अलावा, जो माता हैं और बेन हैं, उनमें radius problem, यानि कि कई बार जब MC का period आता है, यानि कि जो मन्थली महीने के time पर पीरेट आता है, तो उनको बहुत किसी किस होता है तो उस समय उनको बहुत परिशानी होती है बहुत बἵद बेचहनी होती है इंजियों तक हो जाती है तो ऐसी बेचहनी से च्ट्ट कारह पलाने के लिए यह अजमाईन का पानी पलाने से सहाइन मिल जाता है इसके अलाव से चोटाहजिव दिलाने में बहुत हेल्प करता हैिस के अलावा बहुत से लोगों को आपको देखा होगा ऐप में की मुह Base käyt前 मों पादवार शाता है इस ने लोगों को अजिवा Оलाघ जूख लेना मुझता हो जाता है पर उसी йो उनके बैञा होता है तो ऐसे लोगों को अज चल्टी चल्टी throat infection हो जाता है ज्रबीच तेज बुलनी पर गला बैठ जाता है जा, बहुत से लोग के प बोलते हैं कि हमारे कले मेघले में खराश हो रही है, या ने गले में दरद हो रहा है, इचिंग हो रही है तो इस तरह के जो मरीज हैं उन लोगों में अजमाइन का पानी अगर पिलाया जाएगा तो गले की बीमारी स्थे पर्माने चुटकरा मिल सकता है इसके अलावा जो लोग डैगटीज के मरीज हैं यानि जिनका ग्लड सुगर लेबिल बढ़ा हुआ रहता ह उनको भी अजमाइन का पानी सुवे सुवे खाली पिलाने से बहुत अच्छा रियल्टी टेखागा है इसके अलावा अजमाइन का पानी हमारी सरीर में इम्मुनिटी बढ़ाता है यानि हमारे सरीर के अंदर रोगों से लगने की ताकत पढ़ाता है तो अजमाइन का पानी फिरकी से पीने सेहमारे पास दिमारियां जल्दी अटेक नहीं कर सकती हैं और हम दिमारी से सेव बचे रहेंगे इसके अलावा एक को खटाता है त्यानि कि यह लो यानि के बैट कॉलिस्टॉल और ट्राइग्लिस्टर को घटाता है और जो गुड कॉलिस्टॉल है उसको बढ़ाने का काम करता है अब फ्रेंट्स बात करते हैं कि इस ड्रिंक को कैसे बनाया जाए इसके बनाने के लिए एक गिलास पानी में उसमें एक चमच अजमाइन डाल दें और रात को पानी में भुड़ो कर दें और सुबह जब हम उखें तो इस पानी को अच्छी तरह से वाइल करना है अजमाइन मिक्स हुए पानी को अच्छी तरह से कॉइल करना है और चानने के बाद यह चुट्रिंक हो गए और इसको हम सुवह सुवह खाली पर तगर पिएंगे तो मैंने आपको ऊपर यह फाइदे बताई थे इन सारे फाइदों में बहुत अच्छा आराम मिलेगा यानि आप इन उपर जो वीमारियां पता ही है उन सबसे छोटकार आप पास सकते हैं तो फ्रेंट्स अब यह मेरे वीडियो यहीं एंड होती है और मेरे वीडियो से लेटेड आपको कोई भी कॉस्चन पूछा है तो कमेंट बॉक्स में जाका पूछ सकते हैं और आपको इन मेरे वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करने ज्याधर से ज्याधर लोगों को शेर करें जिसे ज्याधर से ज्याधर लोग भीय Copies약 के बारे में जान सकें और इसके फायदों के वारे में जा सबक्राइब करें जो बेल आईक्ओन दिखाई दिरा स्क्राई डिक् vraiment मेरी आने वाली हर नी वीडियो का नोटिविकेशन सब्सक्राइब को मिलता रहे तो ठीके दोस्तों मिलते हम नेक्स्ट वीडियो में तक तक को के बाई